Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम बनाने जा रहे हैं उपमा की रेसिपी। चलिए देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट और इसे बनाते हैं। एक कढ़ाई में हमने एक टेबलस्पून घी डाल लिया है। अब इसमें डालेंगे वन बाउल सूजी या रवा इसे कहते हैं। इसे डाल के हमें इसे फ्राई करना है जब तक कि इसका ब्राउन कलर ना आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, बस इसी स्टेज पे इसे निकाल लेना है प्लेट में। इसे कढ़ाई में नहीं रहने देना है, वरना कढ़ाई हीट रहती है तब तक और भी जल सकता है ये। चलिए अब आगे चलते हैं आगे प्रोसेस पे। अब इसमें हमने ऑयल डाल लिया है वन टेबलस्पून। अब इसमें हम डालेंगे मस्टर्ड सीड वन टेबलस्पून इसके चटकने में। उसके बाद हम डालते हैं इसमें करी लीव्स पाँच से छः, एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें ट्रांसपेरेंट कलर में रखना है, इसे ज़्यादा नहीं चलाना है, हमें ज़्यादा रेड नहीं करना है इसे। हल्का सा चलाने के बाद अब हम इसमें मिर्च डाल ली है हमने। अब हम इसमें डाल लेते हैं एक कटा हुआ टमाटर। इसे चलाकर हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। इसे सॉफ्ट होने तक चला लेंगे। अब इसमें डाल लेते हैं हम मटर। मटर की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हो, और भी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हो आप। अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं मूंगफली। मूंगफली को आप पहले भी फ्राई करके रख सकते हो। और मूंगफली डालकर हम हल्का सा चलाने के बाद इसे ढककर रख देंगे दो मिनट पकने के लिए, जिससे कि जो मटर हमने डाली है वो अच्छे तरीके से पक जाए। दो मिनट हो चुके हैं, अब इसे देख लेते हैं। मटर हमारी पक चुकी है, इसे देखते हैं, चला लेते हैं थोड़ा सा। अब इसी स्टेज पे हमें रवा को डालना है।
आप पहले चेक कर लें, जो हमने सब्जी ऐड करी है वो पक चुकी हैं, तब भी आपको रवा ऐड करनी है इसमें। अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं नमक। नमक हम ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही ऐड करेंगे इसमें red chilli powder half tablespoon. इसे डालकर इसे अच्छे तरीके से चला लेंगे। अब हम इसे ऐड करेंगे पानी। पानी की क्वांटिटी आपको रवा के हिसाब से लेनी है। आपने वन बाउल रवा लिया है तो उसकी क्वांटिटी डबल कर दे पानी की। हमने वन बाउल रवा में तीन बाउल पानी लिया है। पानी डालकर हम अच्छे तरीके से इसे चला लेंगे और गैस फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसे ढककर दो मिनट पका लेंगे। बहुत ही बेहतरीन मॉर्निंग ब्रेकफास्ट है। ये बहुत ही जल्दी भी बन जाता है। इसे हम बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत हेल्दी भी होता है। इसमें हमारी Rava upma की recipe तैयार हो चुकी है। अब इसे निकाल लेते हैं एक बाउल में और सर्व करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मेरे four thousand view one thousand subscriber पूरे हो सकें। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और क्लिक कीजिए रेड सब्सक्राइबर के बेल आइकन पर, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।